यह चैनल किसी भी अवयद गतिवीदियों को बढ़ावा या पुरुटसाहित नहीं करता है। यहां पे आप देख सकते हैं रिश्र तीन डॉलर माइनस हो चुक हुए है। हेलो एवरीबड़ी वल्कम बाक अगेन विद न्यू वीडियो टेक्निकल अलवे यूड्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है आज के दिन डे ट्वेंडी थी हम डिसकस करने वाले हैं एकोनोमिकल कैलेंडर में सेलेक्शन कैसे होता है और आज यार सप्राइजिंगली ना मतलब चीजे क्या है कि मैं इवनिंग में ट्रेड कर रहा हूँ और अभी तक मैं आफ्टरून में कर रहा था तो आज इवनिंग में ट्रेड कर रहा है एक दुबार मैंने रात को भी ट्रे तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा अभी जाईए और चेक कीजिए हर एक डे एपिसोड में कुछ अलग और कुछ नए आपको देखने को जरूर मिलेगा चलिए यार आज की दिन की शुरुआत करते हैं उससे पहले सब्सक्राइब कर दो, बेल ऐगन को प्रेस कर दो लिंक डिस्क्रिप्चिन में इस वीडियो के अगर आप रेजिस्र करना चाहते है आप बेनेफिट चाहते है फ्री में सिगनल्स चाहते है तो आप जरूर जाइन कीजिए और टैलीग्राम पे भी जा सकते हैं आप जाइन कर सकते हैं बहुत सारी नॉलेज वहाँ पर आपको मिलती है absolutely free चैनल पर हर एक चीज आपको free में मिलती आईए और आगे भी free में मिलती आएगी तो यार आज की दिन का day 23 है सबसे पहले आपको करना क्या है Google पर जाना है search करना investing.com economical calendar filters आपको select कर लेने मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ अगर अभी आते हैं तो अभी के accordingly 4.30 ओके और 39 मिनट बाद BRL की इसकों में जरुवत नहीं है और GBP और USD की news है 6 बजे तो USD से अभी हमने को कोई लेना देना नहीं है और GBP की news थी 39 मिनट बाद मतलब है तो हम अभी फिलाल Day 23 में GBP के pairs के साथ ट्रेड नहीं लेंगे याद रखना क्यों क्योंकि यार कोई भी news आती है यानि कि यहाँ पे आप देखेंगे 2 impact की news है यानि 2 bulls की news है इस case में क्या होता है कि impact एक घंटे पहले और एक घंटे बाद तक देखने को मिल सकता है और हम news impacts पे trade नहीं लेते news impacts पे कौन से impacts के साथ trade लेते CCI और जो NFP है यह सारे जो impact है PPI है manufacturing unit है Canadian news है इन पे हम trade लेते वीडियो चैनल पे इसके उपर भी मैं बना के डाल चुका हूँ आप जाके check कर सकते GBP के pair को हटा देते हैं तो हम देखो yesterday हमने GBP के pair के साथ ही trade ली थी तो अब GBP के pair को हटा के अब एक काम करते हैं EURUSD और यार एक चीज़ बता देता हूँ देखो कि आप last video तीन से चार दिन पहले आई थी day series की अभी काफी लेट आ रही है तो यार reason उसके पीछे यह है कि NFP आ गया था और NFP के अंदर अच्छा कासा profit मैंने कर लिया था तो मैं फिर थोड़ा सा इस account के साथ थोड़ा break लिया क्योंकि NFP में already profit अपने अच्छा किया था तो यार इसलिए जादा घाई नहीं करनी चीए इस वज़े से मैंने break लिया और तीन चार दिन बाद फिर से continue कर दे इस series को तो यार देखो जब तक अपन पहुँचेंगे निना thousand dollars तक तब तक यह series रुखेगी नहीं दो reason है या तो पहुचेंगे या तो नहीं पहुचेंगे मतलब दम ही तोड़े दिया account zero हो गया उस case में हम रुख जाएंगे और या तो अपन पहुच ही जाएंगे तो यह दो चीजे हैं दोनों में से कुछ न कुछ एक तो जरूर होगी इंट्रस्टिंग बना रहेगा देखना आप लोगों का कि क्या होने वाला है सबसे पहले क्या करते हैं यह जो मैंने अरून इंडिकेटर लगा रखा था इसको मैं हटा देता हूँ trend line वगरा यह सब मैं अभी फिलाल हटा देता हूँ और directly आते हैं यहाँ पे ओके चलिए strategy apply करते हैं यह पे मैंने क्लिक किया मतलब indicators यहाँ पे आप देख सकते हैं और हाज हम फिर से जाने वाले ballinger band के साथ क्योंकि देखो मेरा कोई plan नहीं है कोई strategy नहीं है तो that's why I am going with ballinger band अब भी क्या है और किते dollars की trade देने वाले profit target क्या है loss target क्या है let me tell you तो आज के दिन हमारा profit target होने वाला है 10 डॉलर का loss target होने वाला है 5 डॉलर का क्यों क्योंकि अगर याद होगा आपको इससे पहले वाला जो day है day 22 वहाँ पे हमारा जो profit target था वो 20 डॉलर का था और lost target 10 डॉलर का था तो आज मैं थोड़े से कम risk के साथ जाना चाहूंगा और amount जो है वो 3 डॉलर की मैं trade यहाँ पे place करना चाहूंगा दो minute के लिए अपोई direction में ने trade place कर दी है reason में आपको बता देता हूँ क्यों trade place की देखिए जब भी कोई red candle बनती है इसको cross करती है red trend line को ballinger van की strategy में बताता हूँ ऐसा तो मैं video upload कर चुका हूँ इससे strategy पर या आपने नहीं देखी तो फिर से आप miss करेंगे कुछ बहुत सारी चीज़े आप miss करेंगे trust में अगर आप चैनल को subscribe और bell icon को press नहीं करते हैं तो और ये green color की candle उसके बाद आपको closing में मिलती है तो उस case में ज़्यादा तर chances रहते है तीन या चार मिनट मतलब दो मिनट से उपर की जो timing है उस पे ज़्यादा तर chances रहते हैं कि आपको green में market जाता हुआ देखिए ज़्यादा तर chances not 100% sure every time ठीक है मतलब वो तो 100% surety वाली तो बात नहीं है बाद ठीक है कोई बात नहीं स्ट्रेड को finish होने देते हैं क्योंकि हमारा loss target आज का 5 dollars का है अगर ये trade loss में भी जाती है तो कोई बात नहीं फिर भी में पस 2 dollars 2 dollars रहेंगे cover करने के लिए तो let's see guys इसको finish होने देते हैं इस trade को and then वापिस से मुलाकात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं result 3 dollars minus हो चुके हैं बट ठीक है यार मतलब मुझे काफी ज़ादा satisfaction है क्योंकि मेरी prediction काफी हद तक सही थी हलका सा 3-4 seconds का delay उसकी वज़े से market नीचे आ गया बट कोई बात नहीं यहाँ पर trend जो है फिर से change होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है अब मेरे पास बचे हैं मात्र 2 dollars यानि कि सिर्फ 2 dollars का game भागी है दो डॉलर गए तो फिर lost target आज की दिन का heat हो जाएगा and then हम trade नी ले सकते तो यार क्या लगता है आपको मुझे लगता है मुझे 2 dollars के साथ जाना चाहिए मैं 2 dollars के साथ जाऊंगा क्योंकि 10 dollars से हमने 140 dollars के आसपास किया है तो इतना रिस्क बनता है इतना रिस्क हम कर सकते हैं इतना रिस्क ले सकते हैं तो दोस्तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और बहुत-बहुत धन्यवाद ब्रेक में बने रहने के लिए यार क्या हुआ कि आपको बता है लॉस होगे थी फर्स टेट तो मैंने थूड़ा सा ब्रेक लिया ये चीज देखने के लिए कि क्या हमें इस स्ट्राटेजी के साथ आगे बढ़ना चाहिए और शिट भी चेंज इस स्ट्राटेजी तो यार क्या करना चाहिए तो फर्स्ट अफॉल आज के हमारे लॉस टार्गेट के अकॉर्डिंग लिए हमारे पास सिर्फ दो डॉलर्स बचे हैं तो यहाँ पर अमाउन म दॉलर्स बचे हैं यहां से ही हमें आगे बढ़ना पड़ेगा कोई चांस नहीं है यह गए तो हाज हमारा लॉस टार्गेट हीट हो जाएगा लेकिन एक चीज़ आपको जरूर बताने वाला हूँ अगले एपिसोड से हमारा लॉस टार्गेट और प्रॉफिट टार्गेट exponentially बढ़ने वाले मतलब जादा ट्रेडिंग करने वाले डे के हिसाब से देखना बिलकुल मत भूलना जुडे रहना चैनल के साथ बहुत important information आपको मिलेंगी और सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा trust me guys तो चलिए यार next trade की तरफ आते हैं अब graph पे अगर थोड़ी नजर डाली जाए तो मैं downward direction में जाना चाहूंगा downward direction में मैंने trade जो है वो place कर दी है reason उसके पीछे यह है मुझे resistance दिख रहा है इसकी वज़ए से मैं downward direction में गया trade आप enjoy कीजिए after this trade फिर से मुलाकात करते यार दोस्तों यह जो है यह फायदा होता है जब आप break लेते हैं न मतलब आपको पता है आप एक सही direction choose करने के लिए आपको थोड़ा सा मेहनत जादा करनी पड़ जाती है कई बार $1.64 का profit मतलब अभी भी हम race में है अभी मैं हमार बास balance कितना है $3.64 आज के दिन के लिए ठीक है तो आज के दिन मैं फिर से $2 के साथ जाना चाहूंगा let's see कि किस direction में हम जा सकते हैं मैं थोड़ा zoom out करके देखना चाहूंगा यह आप graph है आप भी देखी और अपनी predictions भी comment section में मेरे साथ share कीजिए यह जो trade है मैं downward direction में लगाना चाहूंगा for $2 one minute trade मैंने place कर दिये zoom in करता हूँ आपके देखने के लिए enjoy कीजिए this trade and after this trade फिर से मुलाकात करते है so guys फिर से हमें हार का सामना करना पड़ा है यहां पर बढ़ कोई बात नहीं हार और जी जैसे game में चलती रहती है वैसे यहां भी चलती रहती है green and red thumbnail आपने देखा है होगा amazing thumbnails है या नी comment section में मुझे अपनी rise जरूर से share करें मुझे अपनी जो feedback है वो जरूर दे है चलिए यार मैं उमीद कर सकता हूँ आप भी जब trading करते हैं यह same situation आप भी face करते हैं मतलब कई बार ऐसा होता है समझ नहीं आता कि क्या करूँ किते dollars की trade लूँ confusion हो जाता है lost target को hit करने के लिए मेरे पास सिर्फ 2 dollars बाकी है approximate 2 dollars तो ऐसी situation सबके साथ आती है कोई special नहीं है बट तरीके special होते हैं इंसान special नहीं होते हना god gift नहीं होती trading बट आप जो pattern जो strategy यूज करते हो वो important होता है जो path आप लेते हो चलिए तो यहां से I would like to go in for upward direction मैं जाना चाहूंगा देखते हैं कि आप क्या सोचते हैं यहां से upward direction मैं जाना चाहिए यहां से मैं trade लेने वाला हूँ upward direction में हाँ छोटा सा break हमें लेना पड़ गया था बीच में क्यूंकि आपको पता ही है यार लेते रहना पड़ता है break चेक करते रहने के लिए और मैं मुझे place करते नहीं चाहिए थे trade आपसे बात करते करते मिस हो गया एक बहुत अच्छा signal कोई बात नी दो डॉलर की मैंने trade जो है वो place कर दी है upward direction में और मैं आपको zoom करके दिखा देता हूँ यहां पे आप trade भी enjoy कर सकते हैं after this trade मुलाकात करते हैं एक बार फिर से मात्र मात्र पाँच चार तीन दो एक ड़न as a result 1.64 डॉलर मेरी खुशी के साथ साथ आपके चेहरों बे भी definitely खुशी आती होगी आनी भी चाहिए चलिए 3 डॉलर्स की इस बार हम trade लेने वाले हैं इस बार थोड़ा है amount बड़ा है तीन डॉलर्स है क्योंकि हम अब जा सकते हैं 3 डॉलर्स के लिए ठीक है और मैं हलका सा लेट हो गया हर बार की तरह एक मिनट का टाइम डिरिक्शन है VIP बॉक्स में इंजॉय कीजिए यहाँ पर यह हमारा VIP बॉक्स है इंजॉय यह ट्रेड हीर देखिए टाइम से लेके सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी तो इंजॉय कीजिए इस ट्रेड मैं चला कॉफी पीने तो गाईज आप देख सकते हैं प्रॉफिट हो चुका है मैं इस ट्रेड में चलिए नेक्स ट्रेड की तरफ बढ़ते हैं तो अब मैं ट्रेड लेना चाहूंगा हमारे फाइफ डॉलर्स की क्योंकि अभी मैं बॉफर में हूँ एक डॉलर फिर भी बचेगा मेरे पास दो डॉलर आई तिंक तो इसलिए हम फाइफ डॉलर्स की ट्रेड लेने वाले और किस डिरेक्शन में जाना चाहिए मैं थोड़ा सा historical data पर देखता हूँ यार डोजी बना था उसके बाद ट्रेंड तो जरूर चेंज हुआ तो अभी फिर से मुझे डोजी देखने को मिला है एक तो ट्रेंड चेंज डेफिनिटली होगा तो मैं अपवर डिरेक्शन के लिए जाओंगा सिंपल सा समझ गया मैं तो वी आ गोइंग इन अपवर डिरेक्शन गाइस पांच डॉलर की एक मिनट के लिए ट्रेंड मैंने प्लेस कर दी है यहां पर आप देख सकते हैं जूम इन यहां से भी आप देख सकते हैं आफ्टर डिस ट्रेड हम मुलाकात करते हैं एक बार फिर से तीन सेकिंड दो सेकिंड एक सेकिंड जीरो एंड अब बिक हुज प्रॉफिट चलिए 4.10 अब हम फिर से एक पांच डॉलर की ट्रेड लेने वाले हैं तो 4.10 नहीं छे डॉलर की लेंग यार 6 डॉलर की चलिए 6 डॉलर की हम ट्रेड लेते हैं और मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ तो कुछ कहनी सकते हैं काफी बड़ा रिवर्सल है इसकी वज़ा से चलिए जैसा आपको पता है मुझे फिर से एक ब्रेक लेना पड़ा छोटा सा क्यूंकि अभी CPI का इंपक्ट देखने को मिल सकता है और जिसकी वज़ा से काफी ज़ादा फ्लक्टुईशन है और मतलब CPI का इंपक्ट मतलब Consumer Price Index ये जो है आपको हर महीने देखने को मिलता है निउस इंपक्ट आपको नहीं पता है चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं उसमें क्या होता ना एक घंटे पहले और एक घंटे बाद आपको इंपक्ट देखने को मिलता है तो उसकी वज़ा से दिक्कत आती है कैंडल्स में फ्लक्टुईशन काफी जादा होते है अभी इसी वज़ा से क्या करना चाहिए मैं downward direction में जाऊंगा और मैंने trade जो है वो place कर दी है जैसा कि आप देख सकते हैं और यहाँ से आप trade को और अच्छे से enjoy कर सकते हैं इस trade के बाद हम फिर से मुलाकात करते हैं तो गाईज यहाँ पर आप देख सकते हैं इस result of 192 डॉलर्स और इसी के साथ हम पहुँच चुके हैं 150 डॉलर्स तक हमारा account पहुँच चुका है 150 डॉलर्स तक जो शुरुआत की थी हमने 10 डॉलर्स है तो यहार account यह 150 पहुँच चुका है मैंने आपको बताया था 150 पे हम withdraw करने वाले हैं फिलहाल इसको postpone करेंगे 150 की जगा 200 पे हम withdraw करेंगे 200 डॉलर्स के बाद मैं आपको दिखाऊंगा 10 डॉलर्स से जब आप इतना बड़ा amount पहुचा देते हो तो withdraw कैसे करना रहता है क्या proper तरीका है क्योंकि अभी तक आपने सीखा आपका account ब्लॉक नहीं हुआ है यानि आप देखेंगे 10 से 150 पहुचा दिया ना ही कोई block हुआ ना ही कोई limit लगा क्या वो तरीके हैं मैं आपको सारी चीज़े बताऊंगा और withdraw करते time क्या चीजों का किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए साथ में बने रही गया series के यार क्योंकि 150 नहीं अच्छा नंबर नहीं लगा 200 में क्या करेंगे हम 100 डॉलर का ले लेंगे withdraw 100 पड़े रहन देंगे या फुर 200 के 200 का ले लेंगे और फिर से उसको deposit कर देंगे कुछ देखेंगे बट 150 थोड़ा सा ओड सा लग रहा है even number चाहिए so it like it could be better so थोड़ा सा और जाते हैं then हम withdraw लेते चलिए यार मुलाकात करेंगे और exciting videos के साथ stay tuned keep watching and thank you so much for watching this video till the end